गर्स वर्सिस बॉइस दुनों में कौन भैतार है और साथ आज हम यह भी जानेंगे कि दुनों में क्या डिफ्रेंस है तो चलिए शुरू करते हैं गर्स को साथ सफाई बहुत पसंद होती है फिर चाहे हम बात करें अपने बॉड़ी की या फिर अपने घर की गर्स सभी चीज़ों को साथ सफाई से रखना पसंद करती है और अगर हम बात करें बॉइस की तो कुछ बॉइस तो ऐसे होते है जो कि थंडी की दिनों में भी नात वह चाहती है में हमेशा खुपस्वरत दिखू और बाकी गल से हमेशा डिफेंट दिखू इसलिए वह ड्रेस, कॉस्मेटिक, एंड ब्यूटी पालार में बहुत सारे पैसे खर्च करती है और दोस्तो अगर बात करें हम बॉइस की तो बॉइस अपने लुक पर इतना ध्यान नहीं देते है जो कपटे सामने दिख जाए वही पैन के अपने दोस्तों के साथ बाहर निकल जाते है अगर बात करूं बेपस्नली तो अपने फेस पे पाउडर लगना भी पसंद निकरता तो कॉस्मेटिक्स दूर की बात है दोस्तों आगे फैक्स और भी हैस थांगे दोने वाले इसलिए फीडियो को पुरा देखीगा अगर इस चैनल पे आप नहीं हो तो तुरिंदा के सब्स्राइब कर लिए क्योंकि हम आपके लिए ऐस नहीं दूनिया बर्के इंट्रेस्ट और अगर बात कुर में हम बोईस की तो हम एक इंच क्या, दस इंच बाल काटने से पहले भी जाता नहीं सोचते है और नहीं हम अपने बालों को इतना साथ ध्यान रखते है और नहीं कुछ ट्रेटमेंट करवाते हैं बोईस का दिल easily किसी भी गल्स पे आ जाता है बोईस easily गल्स की तरफ attract हो जाता है और वो सोचते हैं कि मैं सब के साथ sex करू लेकिन अगर पात कुरू में गल्स की तो गल्स इस मामले में कफी choosy होती है relationship का decision लेने से पहले गल्स दस बार सोचती है और गल्स इस पे trust करती है उसी के साथ physical होना पसंद करती है फैक्ट नमबर 11 गल्स या बोईस दोनों में से ज़्यादा कौन बोलता है दोस्तो scientific research से पता चला है कि बोईस के मुकाबले गल्स के brain में 15% blood flow ज़्यादा होता है इसलिए बोईस के मुकाबले गल्स ज़्यादा बोलती है और बोईस बोलने के मामले में गल्स से मुकाबला बिलकुल नहीं कर सकते है बले ही गल्स बोटर के जग ना लड़ सके लेकिन घर और डेली लाइफ सोसाइटी की जग इनसे बहतर कोई यह लड़ सकता देली लाइफ में गल्स इतना जंग लड़ती है गर के बाहर और गर के अंदर इतने responsibility निभाती है इतना सब कुछ इन से पेतर हैंडल कोई नी कर सकता दोस्तो अगर आप भी अपने mom and sister से प्यार करते होंगे तो मेरी बात से जरूर एगरी करेंगे mom and sister के लिए दोस्तो एक लाइक तो बनता है दोस्तो क्या आप चानते हो दुनिया में सबस्यादा क्राइम कौर करता है गर्ल या बोईज जी दोस्तो इसका जवाब है बोईज दुनिया भर में सबस्यादा हिंसा जगडा और क्राइम बोईज ही करते हैं इसके पीछे एक major बड़ा रिजन है लालच फिर चाहे वो लालच पैसो का हो या पावर का गर्ल के मुकाबले बोईज ज़्यादा लालची होते हैं इसलिए दुनिया भर में क्राइम के मामले में गर्स काफी शरीफ है लेकिन दुस्त अगर बात कुरू में माइंड के इमोशनल ब्लैक मेल कराएम की इस मामले में गर्स बोईज से काफी आके है जो कि इंसान को इमोशनल लेवल पे हर्ट करता है और हम बोईज आसारी से इस मामले में अंदर से तूट जाते हैं urdostar नमबर 8 फोकस दूस्तर फोकस और कांसेनल ची से मामले में बोईज का कूई जवाब ने वैसे तो हम फोकस और कंसेनल कम ही करता है लेकिन जब भी करते हैं दुनिया बदल देते है दोस्तो scientific research से पता चला है कि जब भी boys किसी चीज़ पर focus है, concentrate करते है तब वो आस-पास की दुनिया से disconnect हो जाते है और उनका mind का पूरा energy, उसी चीज़ को कैसे हासिल करू या इस complicated problem को कैसे solve करू इस काम पर लग जाता है इसलिए दुनिया भर में girls से मुकाबले boys नहीं ज़्यादा invention की है और world reaches person में ज़्यादा boys ही है दूस्तो सच बात तो यह है boys ज़्यादा style मारने प्याँ जाए तो हमसे बेतर दुनिया में stylish और कोई नहीं girls भी नहीं सो गाइस boys girls के मुकाबले स्रादा stylish होते है बट occasionally दोस्तो इस बार में आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट जरू बताईएगा और इस चैनल पर बने रहेगे और इस वीडियो के साथ भी बने रहेगे कि आगे facts और इंटरस्टिक होने वाले है अगर इस चैनल पर आप नए हो अगर आपने मुझे इंस्टाद में फॉलो नहीं किया तो दिजा कि मुझे इंस्टाद में फॉलो कर लिए और उनकी रिस्पेक करते हो तो इस वीडियो को सब्सक्राइब चरू कीजिएगा Fact No.5 Relationship Relationship के मामले में girls boys से बहतर होती है Girls अगर किसी पर बरुसा करती है तो वो पूरी तरह बरुसा करती है और boys किसी पर आस्तानी से बरुसा नहीं करते और second option हमेशा रखते है Girls relationship के मामले में ज़्यादा loyal होती है और वो कोशिश करती है कि relationship ज़्यादा चले इसलिए वो अपना effort डालते रहती है और boys effort कम और profit के बारे में ज़्यादा सोचते है इसलिए girls के relationship and friendship ज़्यादा समय सक चलती है Fact No.4 Feelings Boys के मुकाबले girls के पास ज़्यादा feelings होती है इसलिए वो हर छोटी बड़ी चीज को notice करती है और उनको feel भी करती है दोस्तों आपने भी notice किया होगा कि लड़किया छोटी छोटी चीजों से impressed हो जाती है तोकि वो छोटी छोटी चीजों के पीछे की आपकी feelings को भी respect करती है दोस्तों मैंने और भी interesting topics के वोपर वीडियो बनाई है अगर वो वीडियो देखने में अगर आपको दिल्चस्पी है तो आप I button पे क्लिक करके उन वीडियो को देख सकते है Fact No.3 Food दोस्तों आप सबने मा के हाथों का बना हुआ खाना जरू खाया होगा और हर किसी को अपने मा के हाथों का खाना ही अच्छा लगता है लेकिन दोस्तों दुनिया भर के बड़े-बड़े होटोलों में शेफ boys ही होते है और उनके हाथों का खाना भी बहुत टेस्टी होता है दोस्तो आपने अपनी लाइफ में कभी ना कभी होटोलो या रेस्टरौन का खाना ज़रू खाया होगा इस मामले में boys and girls दोनों ही एक सामान है दोनों ही टेस्टी खाना बनाते है दोस्तो आपकी कौन सी फेवरेट दीश है मुझे कमेंट करता जरू बताईएगा दोस्तो एक सर्वे से पता चला है कि girls को हाइटेड एंड मस्कुलर boys ज़्यादा एट्रेक्टिव एंड अच्छे लगते हैं इसके बीछे सांटिविक रिजन है कि ज़दा हाइटेड एंड मस्कुलर boys girls को ज़दा मिच्च और सेफ एंड प्रोटेक्टेड फिल करवाते हैं और अगर हम बात करें boys की तो लड़कियों की हाइट चाहे छोटी हो या लंगी स्लीम हो या थोड़ी हैल्दी हमें कोई प्रॉलम नहीं होती वस लड़की थोड़ी कुपसूरत होने चाहिए हमें पसंद आ जाती है सच में दुस्तो कमाल का फैक्ट है दुस्तो मैं उमीद करते हैं जो भी facts मैंने आपको बता है वो आपको ज़रू पसंद आ होगे मा के हातों में काम बटाना शुरू कर देती है और कम एससे फैमिली की responsibility उठाने में लग जाती है और बोईस इस मामले में वक्त और हरात के साथ responsible बिच्वार बनते हैं तो चलिए दोस्तो आज चलिए इतने info काफी है अब हम मिलते है अगली वीडियो में अगर आपके कुछ सुझाव या सवाल होगे तो मुझे comment करकर जरूर बताईएगा आप मुझे instagram पे भी follow कर सकता है instagram की link में description में दे दी है आप सबका शुक्रिया बहुत बहुत थन्यवाद